हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पुलाव। ये मटर पुलाव बहुत ही मज़ेदार बनता है, जायके में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो हम इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं आधा किलो बासमती चावल। इनको धोकर आधा घंटे के लिए हमने भिगो दिया है और दो कटोरी मटर लिए हैं, दो टमाटर काट लिए हैं हमने और ये लहसुन अदरक का पेस्ट और प्याज है तीन चम्मच। ये एक छोटी प्याज कटी हुई है, डेढ़ सौ ग्राम ऑयल है और ये कुछ हरी मिर्ची लिए हमने साबुत। आप चाहें तो उनको काट के डाल सकते हैं, हमारी स्पाइसी कम खाते हैं तो मैंने साबुत लिए हैं। और ये गरम मसाले लिया है मैंने, तेज पत्ते, दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च और ये नमक है। तो अब हम बनाना शुरू करते हैं। अब इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे, तेज पत्ता, काली मिर्च सब। ये थोड़ा सा चटक जाएगा, इसके बाद में हम इसमें प्याज डालेंगे। ये हमारा चटक गया है थोड़ा, अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। अब प्याज को हम हल्का ब्राउन कर लेंगे। प्याज हमारी ब्राउन हो गई है, अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसको डाल के अच्छे से भून लेंगे और ये हरी मिर्च भी डाल देंगे इसमें। अब इन सब चीज़ों को डाल के एक मिनट के लिए हम भून लेंगे। अब इसमें हम मटर डाल देंगे और मटर को डालकर अच्छी तरह से भूनेंगे हम इसको दो तीन मिनट के लिए। देखिए मटर को हमने बहुत अच्छी तरह से भून लिया है, ये बिल्कुल अच्छे से भून गई है मटर। अब इसमें हम एक चम्मच बड़ा वाला दही डाल देंगे, थोड़ा सा और डाल देते हैं। अब दही डाल के हम इसको अच्छी तरह से भून लेंगे दही डाल के, और इसको तीन मिनट के लिए हम स्लो गैस पे ऐसे रख देंगे कि मटर इसमें अच्छे तरह से थोड़ा गल जाए। उसके बाद में हम इसमें चावल डालेंगे। मटर हमारे अच्छे से हो गई है, अब हम इसमें चावल डाल देते हैं। दो गिलास चावल है हमारे, तो हम इसमें चार गिलास पानी डाल देंगे, क्योंकि हमें इसको खोल कर बनाना है। अगर हम इसको सीटी लगाकर बनाते तो हम इसमें आधे गिलास पानी कम डालते। अब इसमें टमाटर डाल देंगे हम, और अभी इस यहाँ पर नमक हम चेक कर लेंगे, अगर नमक इसमें कम है तो यहाँ आप नमक डाल सकते हैं। अब हमें चावलों को इतनी देर तक पकाना है जो ये पानी खुशक हो जाए और चावलों में बीच बीच में ऐसे सुराख आ जाए, उसके बाद में हम दम पे लगाएँगे। तो हम इसको अब पकने के लिए रख देते हैं। अब हम खोल के देख लेते हैं। ये देखिए, ये इसमें बीच बीच में ऐसे सुराख हो गए हैं। अब हम इसको दम पे लगा देते हैं, गैस को अपने स्लो कर देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए दम पे लगा देते हैं। फिर आपको दिखाते हैं। दम पर लगा लिए हमने अपने पुलाव को। अब हम खोल कर देख लेते हैं।
ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से ये दम पर लग गया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छे तरह से बनकर तैयार हो गया अब हम निकाल कर आपको दिखाते हैं प्लेट में। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी, यम्मी चावल देखिए कितने अच्छे से इसके बने हैं। मटर पुलाव आप ज़रूर बनाकर देखिए और अगर आपको ये पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। फिर मिलूँगी एक नई डिश के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।